Welcome back to the channel backtest trader. जी हाँ दोस्तों, आज हम how to day trade for a living by Andrew Aziz की किताब को समराइज़ करेंगे। ये बेहतरीन किताब है दोस्तों, एक beginner guide to trading tools and tactics, money management, discipline and trading psychology. ये सारों के ऊपर ना अपना ये जो व्यू दिया है, अपना जो कोटेशन दिया है, ये बात करते हैं रूल्स के बारे में। इनका रूल्स जो है ना वेरी इफेक्टिव है, उसके बारे में ये बताते हैं। तो आइए शुरू करते हैं how to day trading for a living. कैसे ये किताब एक डे ट्रेडर के लिए बेस्ट साबित होती है, इसको देखने से ही, समझने से ही, पढ़ने से ही आपको समझ में आएगा। तो मैं आप लोगों को यही बताना चाहूँगा। तो सबसे पहले शुरू करते हैं टेबल ऑफ कंटेंट। तो चैप्टर वन में अपना परिचय देते हैं। चैप्टर टू में ये बताते हैं कि कैसे डे ट्रेडिंग काम करता है, कैसे वहाँ पर आपको लॉन्ग बिल्डअप करना है, शॉर्ट बिल्डअप करना है, यानी कि बाइंग पोजीशन और सेलिंग पोजीशन बनाना है। साथ ही साथ ये बताते हैं रिटेल ट्रेडर और इंस्टीट्यूशनल के बारे में बताते हैं। चैप्टर थ्री में ये बताते हैं रिस्क मैनेजमेंट, अकाउंट मैनेजमेंट के बारे में, जिसमें इनका तीन इफेक्टिव तरीका है रिस्क को मैनेजमेंट करने के लिए। साथ ही साथ ट्रेडिंग साइकोलॉजी और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं। चौथे चैप्टर में बात करते हैं कि कैसे आपको स्टॉक को तलाश करना है, उसके बारे में बताते हैं। साथ ही साथ ये पांचवें चैप्टर में बताते हैं उनके जो कोई टूल्स हैं, प्लेटफॉर्म हैं जिससे वो ट्रेडिंग करते हैं, उसके बारे में बताते हैं। चैप्टर सिक्स में ये बताते हैं, जो परिचय देते हैं कैंडलस्टिक के बारे में, जो उनके बेस्ट कैंडलस्टिक हैं जो मार्केट में बनते ही ये प्रॉफिटेबल दे जाते हैं, ये भी इसके बारे में बताते हैं। साथ ही साथ ये बताते हैं चैप्टर सेवन में उनके कुछ इंपॉर्टेंट डे ट्रेडिंग स्ट्रेटजीज के बारे में बताते हैं। साथ ही साथ ट्रेड मैनेजमेंट के बारे में बात करते हैं। कुछ पैटर्न है जैसे A B C D pattern, bull flag pattern हो गया, टॉप बॉटम रिवर्सल पैटर्न हो गया, या फिर उसका सेटअप हो गया। साथ ही साथ मूविंग एवरेज, कौन सा मूविंग एवरेज इस्तेमाल करते हैं उसके बारे में बताते हैं। वी वेब ट्रेडिंग स्टाइल इनका है जो बताते हैं। साथ ही साथ सपोर्ट रेजिस्टेंस के माध्यम से भी ये ट्रेडिंग करते हैं। साथ ही साथ ये इनका अलग ट्रेडिंग स्ट्रेटजी के बारे में बात करते हैं। फिर ये आपको बताते हैं आपको खुद का अपना ट्रेडिंग स्ट्रेटजी आपको डेवलप करना है, उसके बारे में बात करते हैं। चैप्टर भी एट में ये बात करते हैं कदम दर कदम एक सक्सेसफुल ट्रेड कैसे आपको लेना है। उसके लिए सबसे पहले आपको वॉच लिस्ट तैयार करना पड़ेगा, ट्रेडिंग प्लान बनाना पड़ेगा जिसमें आप एंट्री करेंगे, स्टॉप लॉस लगाएंगे और एग्जिट हो जाएंगे। फिर एग्जीक्यूशन के बारे में बात करते हैं। फिर आप देखेंगे कैसे आपको ये चीज़ें करना है, इसके बारे में बात करते हैं। फिर चैप्टर नाइन में बताते हैं स्टेप फॉर बिगिनर ट्रेडर्स, ये बिगिनर ट्रेडर्स के लिए एक नया कदम बताते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं चैप्टर वन, जिसमें बताते हैं कि कैसे जो डे ट्रेडिंग का फंडामेंटल है ये अलग स्टाइल है, आ, मतलब कोई इन्वेस्टिंग से अलग है, उसके बारे में बताते हैं। तो कुछ स्ट्रेटजी यहाँ पर ये बात करेंगे प्रत्येक ट्रेडर के लिए। तो सबसे पहला रूल इनका है वो है day trading is not a strategy for get रिच क्विक यानी जल्दी अमीर बनने का कोई स्ट्रेटजी नहीं है डे ट्रेडिंग, यानी इंट्रा ट्रेडिंग को ये बोल रहे हैं कि जल्दी रिच बनने का कोई स्ट्रेटजी नहीं है ये, इसके बारे में बात करते हैं, आपको चेतावनी दे रहे हैं। चैप्टर टू में बताते हैं कि इनका जो रूल है, चैप्टर टू नहीं है, रूल दो है इनका, वो है कि डे ट्रेडिंग नॉट इजी, ये कोई सरल काम नहीं है, ये एक सीरियस बिजनेस है, आपको सीरियस बिजनेस के रूप में आपको ट्रीट करना पड़ेगा, ये यहाँ पर लेखक रेकमेंड कर रहे हैं। आगे देखते हैं इसका रूल्स जो जो बताते हैं कि ये जो आपको सीरियस बिजनेस के रूप में आपको जल्दी देख देखिए बताते हैं day trading is a business, एक बिजनेस है, it is an intensely serious one, ये कोई एकदम सीरियस में से एक है जो आपको जल्दी सुबह उठना पड़ेगा। अब कौन से स्टॉक को आपको ट्रेड करना है उसको आपको पहले प्लान करना पड़ेगा, मार्केट ओपन होने से पहले इसके बारे में बताते हैं। कुछ यहाँ पर डे ट्रेडिंग के लिए क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है वो है पहले प्रॉपर आपके पास टूल्स होना चाहिए, दूसरा आपके पास सॉफ्टवेयर होना चाहिए, तीसरा है आपके पास एजुकेशन होना चाहिए, तभी ये डे ट्रेडिंग के लिए रिक्वायर्ड एरिया है। अगर ये चीज़ें नहीं है तो आपके पास आप डे ट्रेडिंग नहीं है, डे ट्रेडिंग के लिए नहीं बने हैं। तो डे ट्रेडिंग के लिए और क्या चीज़ें जो आपको चाहिए वो है एक इनफ कैपिटल होना चाहिए, मैक्सिमम जो होता है ना कैपिटल होना चाहिए, जैसे पचास हज़ार रुपया हो गया, तीस हज़ार रुपया हो गया, तो ये एक मैक्सिमम रुपया होना चाहिए, कैपिटल होना चाहिए। साथ ही साथ हाई स्पीड इंटरनेट आपके पास होना चाहिए। तीसरा पॉइंट जो बताते हैं, आपके पास अच्छा ब्रोकर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप एक सौ बीस रुपये में ऑर्डर लगाए हैं आपको एक सौ पच्चीस में ऑर्डर मिले, ऐसा नहीं। चौथा पॉइंट बताते हैं कि आपको एकदम फास्ट एग्जीक्यूशन पार्ट होना चाहिए, तुरंत बाय सेल होना चाहिए, ऐसा आपके पास हटकी होना चाहिए। अगला ये बताते हैं कि राइट स्टॉक ट्रेड करने के लिए पास आपके पास स्कैनर होना चाहिए, एक कम्युनिटी आप ट्रेड्स होना चाहिए, एक ग्रुप होना चाहिए ट्रेडिंग करने के लिए, मतलब एक ग्रुप होना चाहिए ट्रेडर्स का, ऐसे नहीं कि अकेले कर रहे हों। तो शुरू में आपके लिए बताते हैं। दूसरा चैप्टर में बताते हैं कि how day trading works, day trading कैसे काम करता है। तो ये बताते हैं कि ज़्यादातर लोग डे ट्रेडिंग को किस नज़रिया से देखते हैं। अगला पॉइंट जो ये बताते हैं कि डे ट्रेडिंग को आप किस नज़र से देखते हैं, तो ये बताते हैं कि ये जो है ना, जैसे आपको समझना पड़ेगा जो स्टॉक जो मूव कर रहा है तो आपको भी समझना पड़ेगा कि किस कारण से मूव कर रहा है, ये ओवरनाइट के कारण तो मूव नहीं कर रहा, ये सारी चीज़ें आपको समझना पड़ेगा। तो स्विंग ट्रेडिंग जो है ना डे ट्रेडिंग से अलग है, उसके बारे में यहाँ पर बताते हैं। तीसरा रूल जो ये बताते हैं कि आपको डे ट्रेडिंग में जो है ना आप रातों रात पोजीशन को होल्ड नहीं कर सकते, आपको उसी दिन माल बेच के निकलना पड़ेगा, ये इसका रूल है, ये लेखक यहाँ पर बता रहे हैं। आपको ऐसा नहीं कि इंटरडे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो आप होल्ड करके जा रहे हैं, क्योंकि आप स्विंग ट्रेडिंग करने लगे फिर तो फिर इसके बारे में बता रहे हैं। अगला देखते हैं इसमें आ, क्या बताते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चौथा रूल जो है इनका है कि वो आपको समझना पड़ेगा कि जो स्टॉक मूव कर रहा है वो मार्केट के अनुसार तो मूव मूव हो रहा है कि नहीं, उसको समझना पड़ेगा। यदि ये, क्योंकि जो मूव हो रहा है ये कोई ना कोई उसका यूनिक स्टाइल है तभी ये मूव हो रहा है, उसके बारे में तो अपने आप को एक क्वेश्चन करना पड़ेगा, मार्केट के डायरेक्शन मूव हो रहा है कि नहीं। चैप्टर थ्री में अब देखते हैं रिस्क मैनेजमेंट और अकाउंट मैनेजमेंट के बारे में। तो सबसे पहले जो कंपोनेंट है ट्रेडिंग का वो है साइकोलॉजिकल, साइकोलॉजी है। दूसरा है आपका ट्रेडिंग स्ट्रेटजी होना चाहिए और एक शानदार रिस्क मैनेजमेंट प्लान होना चाहिए, तभी आप एक सक्सेसफुल डे ट्रेडर बन पाएंगे। इसके बारे में बताते हैं। फिर देखते हैं कि ज़्यादातर लोग फेल क्यों हो जाते हैं डे ट्रेडिंग में। तो बताते हैं कि ये जल्दी लॉस को होल्ड करते हैं, मतलब कि प्रॉफिट को जल्दी ले लेते हैं और लॉस को होल्ड करते हैं, इसलिए ये फेल हो जाते हैं। अगला जो पॉइंट बताते हैं कि to be a successful trader बनने के लिए सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा रिस्क मैनेजमेंट को, उसके नियम को सीखना पड़ेगा, साथ ही साथ आपको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। साथ ही साथ ये बताते हैं कि आपको पता होना चाहिए कि कौन से लाइन पर आप वहाँ पर गेट आउट हो जाएंगे, कौन से एरिया पर आप तुरंत गेट आउट हो जाएंगे अपना लॉस लेकर के, उसके बारे में बताते हैं। सबसे पहले एक और पॉइंट जो बताते हैं कि आपको अपने रूल्स को, स्ट्रेटजी को आपको फॉलो करना पड़ेगा। एक और पॉइंट जो बताते हैं वो है कि आपको टेक द क्विक लॉसेस, जल्दी घाटा लेना पड़ेगा और बाहर निकलना पड़ेगा। आप आपको अपने तभी आपके बाद दोबारा आप उसमें एंट्री कर पाएंगे। तो इसके लिए जब बेटर अच्छा समय रहेगा तो आप जल्दी लॉस लेकर के निकल जाएंगे, फिर बाद में अच्छा समय आएगा तो आप फिर ट्रेडिंग कर सकते हैं, उसके बारे में बात करते हैं। तो अगला पॉइंट जो बताते हैं, how do you minimise your risk. देखिए आपको रिस्क कितना लेंगे, कौन से सेटअप पे आपका रिस्क कितना रहेगा, आपको कितना पोजीशन साइजिंग है, कितना आपका स्टॉप लॉस है, कहाँ पर है, वो आपको प्रॉपर पता होना चाहिए। तो पांचवा रूल में बताते हैं कि success in day trading comes from risk management. देखिए डे ट्रेडिंग में सफलता हासिल करने के लिए सबसे पहले आपको रिस्क को मैनेज करना आना चाहिए, तभी आप उसका रिस्क रिवार्ड रेशियो आपको पता होना चाहिए, जिससे टू वन टू टू दो अनुपात एक यानी कि वन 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 अनुपात तीन या फिर वन वन अनुपात पाँच भी हो सकता है। तो आपको पता होना चाहिए कि आपका पोटेंशियल रिवार्ड कितना है, रिस्क कितना है, तो इसके बारे में बात करते हैं। आगे देखते हैं कुछ रिस्क मैनेजमेंट के लिए कुछ सवाल आपको पता होना चाहिए, जैसे कि जो मैं जो भी ट्रेडिंग में कर रहा हूँ, जिस स्टॉक में कर रहा हूँ, क्या वो स्टॉक जो है सही है कि नहीं मेरे लिए, इसके बारे में बात करते हैं। दूसरा पॉइंट बताते हैं कि ये कि जो कितना शेयर जो है ना आपको लेना पड़ेगा उस ट्रेड में, उसका स्टॉप लॉस कहाँ पर रहेगा, उसके बारे में बात करते हैं। अब देखते हैं तीन कदम हैं रिस्क मैनेजमेंट के। Determine your maximum dollar risk per trade. देखिए आपको प्लानिंग करना पड़ेगा कि आपको पर ट्रेड कितना रिस्क लेने वाले हैं, दो परसेंट का कि पाँच परसेंट का।
इसके लिए ट्रेडिंग स्टार्ट करने से पहले आपके पास कैलकुलेशन होना चाहिए पहले से। स्टेप टू में बताते हैं कि आपका जो मैक्सिमम पर शेयर रिस्क है स्ट्रेटजी के अनुसार आपका स्टॉप लॉस कहाँ रहेगा, इसके बारे में लेखक बताते हैं। तीसरा कदम है आपको डिवाइड करना पड़ेगा एक से एक by one by two to find absolute maximum number of shares you are allowed to trade. हर बार आपको ट्रेड करने के, प्रत्येक ट्रेड को ट्रेड करने के लिए आपके पास एक नंबर जो होना चाहिए, कितना बार ट्रेड करेंगे वो आपको डिवाइड करना पड़ेगा। आगे देखते हैं ये ट्रेडिंग साइकोलॉजी और रिस्क मैनेजमेंट के बारे में बताते हैं कि why do most trader fail क्यों हो जाते हैं। तो सबसे पहले आपको डे ट्रेडिंग में ना तुरंत डिसीजन लेने के और साथ ही साथ आपको सही समय पे वेरी डिसिप्लिन रहना पड़ेगा, उसके बारे में लेखक बताते हैं। अगला पॉइंट ये बताते हैं कि ये बताते हैं कि it is hard enough to know what the market will do, but if you do we do not know what you will do. देखिए मार्केट कहाँ जाएगा, क्या करेगा, उसके बारे में जानने से अच्छा है आपको अपने बारे में पता होना चाहिए कि आप क्या करेंगे। अगर आपको ये नहीं पता तो आप खेल ख़त्म है, इसके बारे में लेखक बता। क्वेश्चन है जो आपको पूछना चाहिए, जो भी ट्रेडिंग करते हैं क्या उसमें फिट बैठता है, आपका रिस्क मैनेजमेंट उसमें फिट बैठता है कि नहीं। आप यदि आप गलत हो जाते हैं तो आप कितना, कहाँ पर आपका स्टॉप लॉस है आपको पता होना चाहिए। How much money I am risking in a trade. देखिए आपको एक ट्रेड में कितना रिस्क ले रहे हैं आपको पता होना चाहिए, उसमें कितना रिवार्ड आप ले सकते हैं आपको ही पता होना चाहिए। तो ये बताते हैं कुछ इंकरेजिंग पोस्टर जो है ना आपके पास जो है ना सेल्फ अवेयरनेस, खुद को जागरूक करने के लिए कुछ होना चाहिए। जैसे कि क्या आप, आप फोकस है नहीं उस ट्रेडिंग में, आपने रिस्क मैनेजमेंट में आपका दिमाग शांत है कि नहीं, आप अच्छा डिसीजन लेते हैं कि नहीं, क्या आप प्रॉफिटेबल है कि नहीं ट्रेडिंग में, ये सारी चीज़ें मैटर करती है। छठवां रूल जो है बताते हैं कि your can not be a successful trader without excellent risk management. देखिए आपके पास सक्सेसफुल होने के लिए, सक्सेसफुल day ट्रेडर बनने के लिए एक्सेलेंट रिस्क मैनेजमेंट स्किल होना चाहिए, आपको इसमें मास्टर बनना पड़ेगा। आपको साथ ही साथ इफेक्टिव स्ट्रेटजी होने आपके पास होना चाहिए, एक शानदार स्ट्रेटजी होना चाहिए आपके पास और शानदार रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए। ये इनका छठवां रूल है। साथ ही साथ ये रिकमेंड करते हैं कि आपको दो परसेंट से पर दो परसेंट से ज़्यादा का रिस्क पर ट्रेड नहीं लेना चाहिए, लेकिन आप अपने अनुसार देख सकते हैं। चैप्टर फोर में बताते हैं ये कुछ तलाश करते हैं स्टॉक को ट्रेड करने के लिए, ये अपना स्ट्रेटजी शेयर करते हैं। तो वह ये वॉल्यूम के बारे में बात करते हैं कि प्रीवियस दिनों में कितना वॉल्यूम से ट्रेडेड किया गया है। तो कुछ यहाँ पर रूल्स बताते हैं जो है अल्फ़ा प्रिडिक्ट एक तरीका है उनको प्रिडिक्ट करने के लिए। High relative volumes stock and that have fundamental catalyst are being traded regardless of the over overall market. तो कुछ अर्निंग रिपोर्ट्स है, अर्निंग वार्निंग प्री अनाउंसमेंट है, अर्निंग सरप्राइजेज है, मेजर कॉन्ट्रैक्ट विन विन और रेशियो है। तो ये चीज़ों को मैं थोड़ा अवॉइड करना चाहूँगा कि इसमें खोजने का तरीका कुछ अलग दिया गया है। अभी थोड़ा ट्रेंड चेंज हो चुका है। तो ये चैप्टर फाइव में ये बताते हैं कि उतना असरदार नहीं है, चैप्टर फोर में बताते हैं उतना असरदार नहीं है। अगला जो रूल है वो मैं बताना चाहूँगा, जो इस चैप्टर का लास्ट पॉइंट है वो है रूल एट, जिसमें बताते हैं कि experienced trader are like guerrilla soldiers. देखिए डे ट्रेडिंग में जो एक्सपीरियंस्ड ट्रेडर होते हैं, जो अनुभवी ट्रेडर होते हैं, वो गुरिल्ला होते हैं, गुरिल्ला सोल्जर्स। आर्मी का एक छोटा दल होता है, जो छोटा टीम जो होता है ना, छोटा दल का ग्रुप होता है, वो क्या करते हैं, दुश्मन को घेर के अचानक वार करते हैं। उसी प्रकार से अनुभवी ट्रेडर ना गोरिल्ला की तरह होते हैं, अचानक वार करते हैं, सही समय पे, राइट टाइम पे एंट्री करते हैं, जंप करते हैं और तुरंत प्रॉफिट लेकर के ना बाहर निकल जाते हैं। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप डे ट्रेडिंग आपके लिए नहीं है, ये लेखक बताते हैं। आने वाला चैप्टर जो है ना पाँच छः, ये उनके टूल्स और टैक्टिक्स प्लेटफॉर्म के बारे में बताते हैं, तो इसे मैं अवॉइड करूँगा। आने वाले वीडियो में मैं चैप्टर सिक्स को कवर करूँगा, जिसमें चैप्टर सिक्स से लेकर नाइन तक हम कवर करेंगे, या फिर हो सकता है मैं उसमें उस आने वाले जो पार्ट बचा है उसको मैं दो वीडियो में कवर करूं। तो आज के लिए चैप्टर फोर तक ये पहला वीडियो है जो आपको समझ में आया होगा। उसके बाद मैं आने वाले चैप्टरों को दो पार्ट में और डिवाइड करके, यानी कि टोटल इस किताब को तीन वीडियो में कंप्लीट मैं अपलोड कर दूंगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।